हाय दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जो अब हमारे बरसात के मौसम में जानवरों को कीड़े वगैरह पड़ जाते हैं या जख्म वगैरह पड़ जाते हैं, उन्हें साफ़ करने के बारे में बताएँगे। दोस्तों, कभी भी जानवर को कीड़े या जख्म वगैरह पड़ जाएँ या इसमें पीक वगैरह डल जाए तो उसका ट्रीटमेंट अच्छे ढंग से हल्दी और तेल का लेप बना के करें। दोस्तों, जहाँ पे जख्म पड़ा हो कभी भी हिचकिचाएँ ना, क्योंकि जानवरों को खुद दर्द होती है तो वो अपने आप अपने जख्म को ठीक करने के लिए अपने मालिक को बोलते हैं। दोस्तों, जैसा कि वीडियो में दिखाया जा रहा है कि हल्दी और तेल के लेप को कुत्ते के कानों पे लगाया जा, जख्मों पे लगाया जा रहा है। दोस्तों, कभी भी इनका मांस जो है वो भी एक आम इंसान के मांस की तरह होता है। जैसे हमें कभी दर्द या चोट होती है तो हम भी अपने बच्चों को या अपने परिवार को ट्रीटमेंट करने से हिचकिचाते नहीं हैं। तो दोस्तों, इनको भी अपने हिचकिचाएँ और संकोच ना करें और जल्दी से जल्दी इनका इलाज करें। दोस्तों, जख्म को अच्छी अच्छी तरह से साफ़ करें और उसे हल्दी और तेल से के लेप से लेप लगाएँ ताकि इनका जख्म जल्दी, हल्दी और तेल जख्म ठीक हो सके। हल्दी और तेल का लेप भी एक एंटीबायोटिक का काम करता है, जिससे एंटीसेप्टिक का काम करता है, जिससे हमारा जख्म जल्द से जल्द भर जाता है। दोस्तों, इन कुत्तों या किसी भी जानवर पर को पड़े हुए कीड़ों को अगर आप हाथ से भी निकालें तो निकाल सकते हैं। दोस्तों, हाथ से निकालने से भी हमें कोई गंदगी महसूस नहीं होती, क्योंकि बाद में हाथ को आप अच्छे साबुन से धो सकते हैं। दोस्तों, जानवर को भी अपने बच्चों की तरह प्यार करें और इसी तरह से इनका ट्रीटमेंट करें, जैसे हमारे भाई सुमित बाबा जी ने एक अपने पड़ोसी के कुत्ते को किस तरह बच्चों की तरह लेप कर रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में भी देख सकते हैं, कुत्ता भी अपने जख्म को भरने के लिए कितने अच्छे ढंग से लेप को अपने शरीर पे लगवा रहा है। तो दोस्तों, इसके बाद जो भी इस इस कुत्ते को अच्छी ट्रीटमेंट दी जा सके वो देनी चाहिए। दोस्तों, हमारी वीडियो को जैसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, हम इसी तरह से अच्छी अच्छी वीडियो, अच्छी जानकारी वीडियो, जानकारी वाली वीडियो आपको देते रहेंगे। दोस्तों, हमारे सन्नी भाई ने, सुमित बाबा जी ने इस कुत्ते को अपनी एक टीका भी लगवाया था। दोस्तों, जाकि जख्म जल्दी से बढ़ सके। दोस्तों, जानवरों से भी प्यार करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।